एलो है ज lift आई एलाए बनेे के लिए बॉशाला ऊब्शात कोना की लिए धो कोर में ऊबाद सीनियोगेवगे इसंव को में भीड़ी सूर्ण करने के लिए में औरalities ऐहे उालो कि भीड़ीफीनों के लिए alter兩 し बीस मिनिट के लिए ढखके उबालेंगे 15-20 मिनिट के बाद आलू को चिक करेंगे आलू अच्छे से उबल गई है गया इसको अपकर देंगे और एक बॉल लेंगे और उसके उपर एक छनी रख देंगे और गर्मा गरम आलू को छनी में डालते जाएंगे और चमच की मदद से इसको मैस करेंगे आप अगर ऐसे मैस करना नहीं चाहते हैं तो आप काटा चमच से इसको मैस कर सकते हैं या पेटेटो मैसर से ही इसको मैस कर दिखांग सकते हैं, लेकिन एक बात को ध्यां रखिगा फ्रिंश गर्मा गरम इसमें से करेगा ठंदा करकर आलू को मेस्स मत करेगा मैं फटा पट आलू को मैस कर ले रहे हो तब आगे रेशिपी सी दिखाऊंगे यह हैं चाहटी चाहट मसाला डाली हूं और आधी चोटी चमच नमक डाली हूं आप स्वाद अनुसा नमक कम ज्यादा कर सकते हैं तिन चाहटी चमच लालमीची पाउडर आधी चोटी चमच गरम मसाला इनको डालके अच्छे से उनको मिक्स करना है मैं अच्छे से इसको फटाफट मिक्स कर ले रही हूं अच्छे से इसको मिक्स कर ली हूं अब थोड़ा सा इसको अच्छे से मिला लेंगे उसके बाद हाथ को अच्छे से धूके साफ कर लेंगे उसके बाद आगे की रेसिपी करेंगे हाथ को अच्छे से दोकि इसमा हात्य है अच्छे से देनी है इसके थोड़ा सा डोलेंगे और इसको हाथ अच्छे से दोलेंगे और इसको हाथ पर रहके मिक्स करेंगे मीक्स करेंगे और भोली बनाएंगे ग deben जबोड़ा सेव देंगे तेसे वीडियो में जब दे रहे हैं थोड़ा सालाम कर देना है दोनों तरफ से हातसे दबाते हुये है अशे से मैं इसको सिर्ब दे दी हूँ अब चाकु की मदật से चाकु में पहले हम क्या करेंगे किन लगा लेंगे दीग कन फ्लायर से इसे कट करेंगे थोड़ा हलका-कट करेंगे पूरा नीचे तक करेंग बीचों बीच तक कट करना आप जैसे वीडियो में देख सकते हैं ऐसे कट करके सारे प्लेट में रखते जाएंगी मैं फटा फट सारा एसे यह बना के त्यार कर ले रही हूं मैं दूसरा भी बना के दिखाई हूं अच्छे से इसका बॉल्स बनाना एक दम चिकना बॉल्स बन पॉल्स में दरनें के तो फ्राई नहीं होगी अच्छे से और फ्ैलने लगेगी मैं फटाफट सारा बनाके रख दिया दिंग डुसरा भी बना दिम प्लेट में ने करना है तो उसको डाल सबस्क्राइड पर इसको प्लेंट के लिए एक तरफ से मिनट के लिए प्लेंगे ऐने पर तरफ से फ्राइड हो जाया तब कष़ा चंप लेंगे और उसे हम प्लेटेंगे मैंने इसको पलट ली हूँ पटापट में सारा पलट ले रहीं इस बात के ध्यान रखेंगे फ्रेंस हाई फ्लेम पे फ्राई नहीं करना है नहीं तो अंदर से कच्छा रह जाएगा और अच्छे से एकडम मार्केट के जैसे जो सनेक्स मिलती है मैं के वह से नहीं बन पाएग इसलिए इसको लो मिडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है में दूनों तरब से अच्छे से उलटते फुलटते कलर चेंज होने तक फ्राई कर ली इसको फ्राई करने में मेरे को 12-13 मिनट की टाइम लगी है और इसको चान के निकाल लेंगे एक प्लेट में सारे चान के अब लेक्त प्लेट में निकाल लेंगे और चटनी के साथ सब करेंगे अगर फ्रेंस भी रियाज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब और सेर करें बाइब फ्रेंस